हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टू एर्डॉफफ इंडिया एर्डॉफफ इंडिया में एक पर फिर से आपका स्वागत है और अभी कुछ अपडेट्स है हम लोगों ने पहले के एर्डॉफ जोन के तहाई एक एक्सचेंज का हाई बीटिसी जिसमें की 250 टोकेंस हमें मिल रहे सकते हैं तो इसे आप अपने माई इथर वालेट पर सेंट कर सकते हैं या फिर किसी एक्सचेंज पर भी आप टांसफर कर सकते हैं तो यहां पर आप अपना एक्सचेंज पर लोग इन कर लें हाई बीटिसी एक्सचेंज पर फिर यहां से आप जिस पेर में को ट्रेड करना ह यहां से आप कोईन को सेल कर सकते हैं तो यहां से आप इसे कोईन को सेल कर सकते हैं अगर होल्ड करना चाहिए तो होल्ड कर सकते हैं या फिर आपकर सेल करना चाहिए तो सेल करना चाहिए तो सेल कर सकते हैं तो सेल करके आप अपने विड्रॉल कर ले तो मैंने तो मर्का टॉक्स एक्सचेंज पर विड्रॉल लिया है आप चाहिए तो इसे माई इथर वैलेट पर ही अपना सेंड कर सकते हैं यह मैं आपको दिखा देता हूँ विड्रॉल हिस्ट्री देखिए मैंने इतना अभी करीबन डाइसोगर टोकन अगर आपको रिसी अगर जिन्होंने पाहले जोन किया था हूँ चार सो टोकेंस मिल रहे थे और जिन्होंने बाद में जोन किया हूँ है डाइसोगर मिल रहे थे हाई बीटीसी का एक्सचेंज कर तो मुझे डाइसो टोकें मिले थे तो मेरे इतने कुछ फीस लगेगी 0.008 कुछ फीस लगेगी और यह आपके विड्रोल हो जाएगा जहां आप और भी आप विड्रोल करना चाहेंगे दूसरा आपडेट से फ्रेंड्स मरका टॉक्स एक्सचेंज में जो है आपका डेल्टा चैन डेल्टा चैन टोकें यहां पर लिस्ट हो गया है आज और कुछ दिन पहले यूफोर या इपी एच टोकें भी हमें रिसीव हो थे माई एथर वैलेट पर वह दोनों लिस्ट हो यह हमें आपको दिखा देता हूँ देखिए डेल्टा चैन बीटीसी इथरियम दोनों के यह लिस्ट हो गया है अभी 25 सतोसी मैंने 23 सतोसी पर सेल किया मुझे दो एकाउंट में पांच लाक बीस हजार के करीम मिले थे टोकेंस तो मैंने सारे सेल कर दिया 23 सतोसी में ही सेल कर दिया था मैंने अभी 25 सतोसी चल रहा है देखिए फ्रेंट्स अभी कितना चल रहा है अभी 25 सतोसी में आप सेल कर सकते हैं और यह देखिए यह थर्ट लाश्ट ट्वैटीफ थर्टीनाइन हाई गया था आज ही यह लिस्ट हुआ है और 18 लो गया था तभी 25 सतोसी अभी और एक फ्रेंट से इस एक्षेज में इपी एच भी लिस्ट हो गया है आपको अगर आपके पास अगर इपी एच कोई यूफोरिया मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इस कोईन की टोटल सप्लाई बहुत ही कम है तो इसे आप होल्ड करके रखेंगी देखिए जब सही लिस्ट में यह सेल हो रहा है बिट कोईन में बिट कोईन पेर में तो जैसा आप ठीक समझे मैं आपको सलाह दूंगा कि इसे आप होल्ड करके रखें और इसकी देखिए एपी एच में अगर आप एवरी डे अगर आप ट्रेडिंग करते हैं तो आप अपनी कोईन को भी बढ़ा सकत हैं और इसमें देखिए यह बाय ओडर चौंशट सो है सेल ओडर आठाजार है अब बाई सेल बाई सेल करते रहेंगे तो भी आपको आपकी जो फंड होगी वह उसमें बढ़ा सकते हैं तो फ्रेंट्स यह सब कुछ अपडेट्स था ओके फ्रेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट ए